तो आज डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज़ हुई नित्या मेनन और Vijay Sethupathi star 19 one A film को मैंने देख लिया है। तो मैं आप सभी को मेरा ऑनेस्ट रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कि क्या आपको इस मूवी को देखना चाहिए कि नहीं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आप सभी को कम से कम स्पॉयलर्स दूं। तो let's begin. तो 19 1 ए की लेंथ है वन आवर और 48 मिनट की। सबसे पहले तो टाइटल के बारे में जान लेते हैं। तो टाइटल यानी 19 1 ए, तो ये एक आर्टिकल है जिसका मतलब है कि हर एक सिटीज़न को हक है कि वो अपना ओपिनियन सबके सामने रख पाए। तो मैंने मूवी को सिर्फ विजय सेतुपति सर की वजह से ही देखना स्टार्ट किया था। तो पहले थोड़ी सी स्टोरी लाइन के बारे में जान लेते हैं। तो नित्या मेनन का कैरेक्टर जो कि एक काफ़ी आम जिंदगी जी रहा है और उसकी एक फोटोकॉपी की शॉप है। तो एक दिन एक लेखक यानी विजय सेतुपति आते हैं उसकी शॉप पर, तो वो अपनी लिखी हुई एक छोटी सी कहानी को कॉपी करवाना चाहते हैं और विजय सेतुपति बोलते हैं कि मैं रात तक आकर ले जाऊंगा, भले ही मुझे थोड़ी देर हो सकती है लेकिन तुम शॉप बंद मत करना। तो नित्या मेनन रात तक वेट करके थक जाती है लेकिन फिर भी वो नहीं आते। तो बाद में कुछ दिनों बाद नित्या मेनन को पता चलता है कि विजय सेतुपति के कैरेक्टर की हत्या कर दी गई है। मूवी की आगे की स्टोरी जानने के लिए आप मूवी देख सकते हैं। तो चलिए अब मैं बात करता हूँ कि ये फिल्म मुझे कैसी लगी। तो सबसे पहले तो ये एक Malayalam Movie है और Malayalam इंडस्ट्री में काफ़ी रियलिस्टिक फिल्में बनाई जाती हैं, जैसे कि ये फिल्म 19 1 ए। वैसे अगर मेकर्स चाहते तो वो आराम से इस फिल्म को एक घंटे के अंदर अंदर ही फिल्म को ख़त्म कर सकते थे, लेकिन मूवी को काफ़ी लंबा खींचा गया है। मूवी खींची हुई तो लगती है, लेकिन जब ऑडियंस पेशेंस रखकर मूवी को एंड तक देखती है, जिस सस्पेंस के लिए मूवी को लंबा खींचा गया होता है, तो अगर वो suspense up to the mark ना हो तो मूवी मात खा जाती है। तो कुछ ऐसा ही 19 1 ए मूवी के साथ भी हुआ है। वैसे मूवी में अच्छा मैसेज देने की कोशिश की गई है, लेकिन अगर स्टोरी ही स्ट्रॉन्ग नहीं है तो वो मैसेज ज़्यादा लोगों तक कैसे पहुंच पाएगा। बात करते हैं एक्टर्स की परफॉर्मेंसेस के बारे में। तो यहाँ पर नित्या मेनन और विजय सेतुपति का काम मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। ओवरऑल ये एक एवरेज फिल्म निकली। अगर आपके बीच पेशेंस है और रियलिस्टिक फिल्में देखना पसंद करते हैं तो आप इस फिल्म को देख सकते हैं। मेरी तरफ से मूवी को दो की रेटिंग पाँच में से। तो मैंने इस फिल्म को एज एन ऑडियंस रिव्यू किया है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को आपका आंसर मिल गया होगा कि आप सभी को इस फिल्म को देखना चाहिए कि नहीं। तो अगर आप सभी को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर करें और आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।